जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Assam Rifles bharti 2021 के vacancy इंक्रीज को लेकर, यानी कि जो पहले आपका vacancy जारी किया गया था वह 1236 पोस्ट पर vacancy जारी किया गया था, लेकिन अभी जो है आपका vacancy 1236 पोस्ट से बढ़ाकर 1448 पोस्ट कर दिया गया है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन से स्टेट में कितना पोस्ट जो है आपका बढ़ाया गया है। तो अगर आप सभी Assam Rifles bharti 2021 का फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं या फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये पुराना वाला नोटिफिकेशन है जो कि Assam Rifles के तरफ से जारी किया गया था और इस नोटिफिकेशन को आप सभी देखे होंगे। ग्यारह सितंबर से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हुआ था और लास्ट डेट 25 अक्टूबर 2021 था। और इस नोटिफिकेशन में यानी कि जो पुराना आपका नोटिफिकेशन था, इस नोटिफिकेशन में जो है स्टेट वाइज भर्ती का डिटेल्स दिया गया था। जैसे कि असम के अंतर्गत इतना टोटल पोस्ट है, इसके अलावा बिहार के अंतर्गत आप सभी देखेंगे इक्यानवे पोस्ट बताया गया था। लेकिन अभी जो आपका न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया है 14 अक्टूबर 2021 को, इस नोटिफिकेशन में आप सभी देखेंगे तो सभी स्टेट में जो है पोस्टों की संख्या बढ़ा दिया गया है, यानी कि सभी स्टेट में लगभग 10, 20, 25 इस तरह से जो है पोस्ट की संख्या बढ़ाया गया है। तो जो न्यू नोटिफिकेशन आया है 14 अक्टूबर 2021 को, इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप सभी को बता देते हैं कि कौन से स्टेट में कितना पोस्ट है। तो यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार जो द्वीप समूह है, यहाँ पे एक जो है आपका टोटल पोस्ट रखा गया है। इसके बाद जो आंध्र प्रदेश है, अगर आप आंध्र प्रदेश स्टेट से हैं तो आपके लिए जो है टोटल चौहत्तर पोस्ट है, यानी कि आपके स्टेट में जो है टोटल चौहत्तर पोस्ट पर भर्ती है। और दोस्तों आप सभी को बता दें इंपॉर्टेंट जानकारी कि ये जो आपका vacancy जारी किया गया है इसमें स्टेट वाइज आपका सिलेक्शन होने वाला है। यानी कि मान लीजिए कि अगर आप आंध्र प्रदेश से हैं तो आंध्र प्रदेश में चौहत्तर पोस्ट है, तो इसी चौहत्तर पोस्ट में जो है आपका सिलेक्शन किया जाएगा, क्योंकि ये स्टेट वाइज जो है इसका कटऑफ बनने वाला है। तो ये जो है आपको जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश के अंतर्गत टोटल सैंतालीस पोस्ट आपका रहने वाला है और कौन से पोस्ट में जो है कितना vacancy है ये डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद असम स्टेट की बात करें तो असम स्टेट के अंतर्गत संतावन जो है टोटल पोस्ट रखा गया है, यानी कि पहले आप सभी को बता देते हैं कि पहले जो है असम के अंतर्गत सैंतालीस पोस्ट था, लेकिन अभी आप सभी देखेंगे कि असम के अंतर्गत संतावन पोस्ट किया गया है, यानी कि 10 पोस्ट जो है आपका बढ़ाया गया है।
इसके बाद बिहार स्टेट की बात कर लेते हैं तो बिहार स्टेट के अंतर्गत आपका टोटल 111 पोस्ट रहने वाला है। अगर आप बिहार स्टेट से हैं तो आपके लिए 111 जो है पोस्ट पर भर्ती रहने वाला है। और पहले जो आपका वैकेंसी था, यानी कि पहले का जो डाटा था, आप सभी देखेंगे कि बिहार स्टेट में इक्यानवे ही वैकेंसी था टोटल, लेकिन अभी आप सभी देखेंगे कि टोटल 111 वैकेंसी हो गया है। तो यहाँ पे वैकेंसी की संख्या बढ़ा दिया गया है, आप सभी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो आपका नेक्स्ट स्टेट है इसके बारे में आप सभी को बता देते हैं। जैसे कि चंडीगढ़ है तो इसमें क्लर्क के लिए जो है आपका एक वैकेंसी है, इसमें एक ही पोस्ट रखा गया है। और पिछला जो नोटिफिकेशन था ये भी आप सभी को दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे पिछले नोटिफिकेशन में जो है आप सभी का चंडीगढ़ के अंतर्गत जो वैकेंसी थे इसमें एक ही पोस्ट था, तो इसमें तो पोस्ट की संख्या नहीं बढ़ाया गया है। इसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट स्टेट जो कि है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है अभी अड़तीस पोस्ट आपका रखा गया है, यानी कि टोटल अड़तीस पोस्ट है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि दिल्ली के अंतर्गत जो है दस पोस्ट आपका रहने वाला है। और पहले जो आपका दिल्ली के अंतर्गत वैकेंसी था वह आठ वैकेंसी था, यहाँ पे देखेंगे, लेकिन अभी जो आपका पोस्ट की संख्या बढ़कर जो है यहाँ पे देखेंगे कि दस हो गया है, यानी कि पोस्ट की संख्या बढ़ाया गया है दिल्ली के अंतर्गत भी। दमन दीव के अंतर्गत दो वैकेंसी है, गोवा के अंतर्गत दो आपका वैकेंसी है, गुजरात के अंतर्गत पचपन आपका वैकेंसी है, यहाँ पे देख सकते हैं गुजरात के अंतर्गत। लेकिन आपको बता दें कि पहले जो है गुजरात के अंतर्गत आप सभी यहाँ पर देखेंगे गुजरात स्टेट, अगर आप सभी इसे टोटल काउंट करेंगे तो पहले 25 ही वैकेंसी था गुजरात स्टेट के अंतर्गत, लेकिन अभी आप सभी देखेंगे कि गुजरात स्टेट के अंतर्गत 55 वैकेंसी किया गया है। तो यहाँ पे जो है आप सभी देख सकते हैं 20 पोस्ट जो है गुजरात में बढ़ाया गया है। इसके बाद हरियाणा के अंतर्गत 15 वैकेंसी है, हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत 5 वैकेंसी है, जम्मू कश्मीर के अंतर्गत 25 वैकेंसी है। ये जो न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया है 14 अक्टूबर को, वो नोटिफिकेशन आप सभी को दिखा रहे हैं। इसके बाद झारखंड के अंतर्गत टोटल 60 वैकेंसी है, आप सभी देख सकते हैं। और यहाँ पे पुराना नोटिफिकेशन में भी आप सभी को दिखा देते हैं कि झारखंड के अंतर्गत आखिर कितना वैकेंसी था। तो आप सभी यहाँ पे देखेंगे ये पुराना वाला नोटिफिकेशन है जो कि Assam Rifles की तरफ से जारी किया गया था, तो इसमें जानकारी इसका दिया गया होगा, आप सभी को दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे झारखंड स्टेट के अंतर्गत पहले इक्यावन था, लेकिन अभी जो है पोस्ट की संख्या बढ़ा दिया गया है, साठ जो है कर दिया गया है, यानी कि नौ वैकेंसी बढ़ाया गया है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो है कर्नाटका है जिसमें उनचास आपका टोटल वैकेंसी है, केरला के अंतर्गत उनचालीस है, लक्षद्वीप के अंतर्गत दो है, मध्य प्रदेश के अंतर्गत इक्यावन है, महाराष्ट्र के अंतर्गत चौहत्तर है, मणिपुर के अंतर्गत अट्ठासी टोटल वैकेंसी है, मेघालय के अंतर्गत आठ वैकेंसी है। इसके अलावा तमिलनाडु के अंतर्गत बासठ है, तेलंगाना के अंतर्गत तिरपन है, त्रिपुरा के अंतर्गत आठ है, उत्तर प्रदेश में एक सौ इक्कीस है। तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश की डाटा देख लेते हैं कि पिछले बार जो आपका नोटिफिकेशन आया था उस समय कितना था।
तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश का जानकारी आप सभी को दिखा देते हैं। जैसे कि देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के अंतर्गत अंठानवे पहले वैकेंसी था, लेकिन अभी जो आप देखेंगे 121 वैकेंसी हो गया है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि वैकेंसी की संख्या बढ़ाया गया है। उत्तराखंड के अंतर्गत 6 है, वेस्ट बंगाल के अंतर्गत 60 है। अगर आप पश्चिम बंगाल से हैं तो 60 आपका वैकेंसी रखा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी सभी स्टेट का बढ़ाया गया है। सिक्किम के अंतर्गत 2 है, राजस्थान के अंतर्गत 43 वैकेंसी है, पंजाब के अंतर्गत 20 है, इसके अलावा पुदुचेरी के अंतर्गत 3 है, उड़ीसा के अंतर्गत 50 है। इसके अलावा देखेंगे नागालैंड के अंतर्गत 120 वैकेंसी है, मिजोरम के अंतर्गत 86 है और यहाँ पे देखेंगे झारखंड के 60 है। जैसे कि मैंने आप सभी को सभी डिटेल्स यहाँ पे बता दिए हैं। जम्मू कश्मीर के अंतर्गत 25 और हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत 5 यहाँ पे जो है वैकेंसी जारी किए गए हैं। तो दोस्तों सभी स्टेट की भर्ती की डिटेल्स मैंने आप सभी को बता दिए हैं, लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो Byjus Exam Prep ऐप के द्वारा आप सभी कर सकते हैं। Byjus Exam Prep इंडिया का नंबर वन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है और इस ऐप के द्वारा आप सभी किसी भी डिफेंस जॉब की तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे एनडीए टू 2021 के लिए क्रैश कोर्स बाईजूस के द्वारा लॉन्च कर दिया गया है, जिसकी क्लास फर्स्ट अक्टूबर से शुरू किया गया है। इसके अलावा आप सभी को बता दें एनडीए वन 2022 के लिए फाउंडेशन कोर्स जो है 8 अक्टूबर से शुरू किया गया है। इसके अलावा एसएसबी इंटरव्यू फॉर एनडीए के लिए थर्ड अक्टूबर से इसका बैच शुरू किया गया है। और इसके अलावा अगर आप सभी air force group X and Y की तैयारी कर रहे हैं तो इसकी भी क्लास 10 अक्टूबर से शुरू किए गए हैं। तो अगर आप सभी इनमें से कोई भी डिफेंस जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी Byjus Exam Prep ऐप के द्वारा कर सकते हैं। और आप सभी को बता दें कि जब भी आप इसका बैच परचेज कीजिएगा उस समय न्यू टेन कूपन कोड जरूर यूज कीजिएगा, इससे 10% का जो है आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं इस वैकेंसी की कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी के बारे में। तो हालांकि मैंने आप सभी को इसकी जानकारी ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि जो ये वैकेंसी है इसका लास्ट डेट 25 अक्टूबर 2021 तक है और इसकी फॉर्म 11 सितंबर से शुरू हुआ है। और इसके अलावा जो आपका ये वैकेंसी है इसमें काफ़ी सारे पोस्ट है, देख सकते हैं क्लर्क है, पर्सनल असिस्टेंट है, इलेक्ट्रिकल फिटर सिग्नल है, काफ़ी सारे पोस्ट पर वैकेंसी है, बार्बर है, कुक है, मसालची है, एक्सरे असिस्टेंट है, वेटरनरी है। इसके अलावा जो आईटीआई किए हैं उनके लिए भी काफ़ी सारे वैकेंसी है। तो आप सभी इस नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ लीजिएगा, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और इसमें एज भी सभी पोस्ट की अलग-अलग रखा गया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट आपको अच्छा लगे उस पोस्ट पर फॉर्म जल्द से जल्द आप अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये Assam Rifles की ऑफिशियली साइट है और यहाँ पे आप सभी आकर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और इसका नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं जो आज आपका नोटिफिकेशन ये जारी किया गया है वैकेंसी इंक्रीज को लेकर। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।